तपती हुई भयंकर गर्मी में आइसक्रीम खाना सभी को बहुत पसंद होता है, चाहे वो बड़े हों या छोटे। अगर घर पे बिना मिलावट वाली आइसक्रीम मिल जाती है तो और सभी को बहुत पसंद आती है। Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं अपने घर पे बिना किसी केमिकल के angur ki ice cream. बनाने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल सा है, एक बार आप रेसिपी को देख लेंगे तो घर के बच्चे भी बना के आइसक्रीम तैयार कर लेंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। इस आइसक्रीम को बनाने के लिए हमें चाहिए अंगूर। मैंने यहाँ पर 500 ग्राम अंगूर लिया हुआ है। अंगूर को पहले हम जो है पीसेस में तोड़ लेंगे, यानी अलग-अलग कर लेंगे। उसके बाद आप चेक कर लीजिएगा कि अंगूर ख़राब तो नहीं है। अगर अंगूर ख़राब है तो उसे छांट के हम बाहर निकाल देंगे। उसके बाद हमें अंगूर को पानी में धोना है, तो दो तीन बार पानी बदल बदल के आप अंगूर को प्रेस करते हुए धो लीजिएगा, ताकि जो भी इसमें केमिकल लगा हो वो साफ़ हो जाए और गंदगी होगी तो वो भी अच्छे से साफ़ हो जाएगी। लो जी, अंगूर अच्छे से साफ़ हो चुके हैं। अब इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। तो एक बड़ा ग्राइंडिंग जार लिया है मैंने, इसमें हम आधा अंगूर डालेंगे और ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करने के लिए यहाँ पर हमें पानी डालने की ज़रूरत पड़ेगी ताकि अंगूर अच्छे से ग्राइंड होकर पेस्ट तैयार हो सके। तो एक से डेढ़ गिलास आप पानी का इस्तेमाल करिएगा। मैंने यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाला हुआ है। उसके बाद आइसक्रीम को जो है ग्रीन कलर देने के लिए मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ ग्रीन फ्रूट कलर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ अच्छा कलर देने के लिए मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया हुआ है। तो दो तीन बूंद यहाँ पर आप ग्रीन कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसके बिना भी आप बना सकते हो। तो कैप लगाएंगे और ग्राइंड कर लेंगे। उसके बाद आइसक्रीम बनाने के लिए हमें चाहिए शुगर पाउडर। तो भाई मेरे घर पे शुगर पाउडर अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैंने लिया है ये घर की चीनी एक कटोरी। इसे हम छोटे ग्राइंडिंग जार में डालेंगे और दो मिनट तक मिक्सर को चालू कर देंगे ताकि शुगर पाउडर बन के तैयार हो जाए, कुछ भी हमें मार्केट से ख़रीदने की ज़रूरत ना पड़े। तो ये देखिए शुगर पाउडर तैयार हो चुका है। अंगूर भी अच्छे से ग्राइंड हो चुका है, तो इसे हम छान लेते हैं। छानने के लिए एक बर्तन के ऊपर मैंने छन्नी रखा है और इस पे हम पेस्ट डालेंगे। तो पेस्ट को मैंने दो बार ग्राइंड किया था, तो दोनों बार डालेंगे। उसके बाद चम्मच की सहायता से हम प्रेस करते हुए छान लेंगे। तो अच्छे से ग्राइंड करिएगा ताकि अच्छे से पेस्ट रहेगा तो ज़्यादा जूस निकलेगा अंगूर का। तो हल्के हाथों से प्रेस करते हुए मैंने देखिए जो है छान के तैयार किया हुआ है। ये जो आपको यहाँ पर पल्म दिखाई दे रहा है, यानी अंगूर के छिलके वगैरह दिखाई दे रहे हैं ना, गूधे थोड़े बहुत बचे हुए हैं, ये हमारे किसी काम के नहीं है, इसे हम बाहर निकाल के फेंक देते हैं। तो यहाँ पर आधा किलो अंगूर में ये लगभग की दो चम्मच गूधा बचा हुआ है, इसे आप साइड में रख दीजिए।
अंगूर का जूस बनकर तैयार हो चुका है। ये देखिए इतना गाढ़ा ये दिखाई दे रहा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे शुगर पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पर चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चीनी डालने से उसे जो है घुलने में टाइम लगेगा और चीनी पानी छोड़ती है, इसीलिए जो है मैंने यहाँ पर शुगर पाउडर का इस्तेमाल किया हुआ है। ये तुरंत मिक्स हो जाएगा और इसमें पानी नहीं छूटता है। उसके बाद मैंने लिया है एक चौथाई चम्मच नमक। नमक ऐड करने से आइसक्रीम का हल्का खट्टा मीठा फ्लेवर आता है तो खाने में ज़्यादा टेस्टी लगती है। सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। ये हमारा जो है जूस तैयार हो चुका है। अब हम इस जूस से आइसक्रीम बनाएंगे। तो आइसक्रीम बनाने के लिए आप कोई भी सांचा ले सकते हो या फिर कटोरी या ग्लास का इस्तेमाल कर सकते हो। मेरे पास ये छोटी-छोटी डब्बी थी तो मैं इस डब्बी से बनाने वाली हूँ। आप कोई भी बर्तन लीजिए, ध्यान रखिएगा कि उसके जो नीचे का तला है वो बराबर होना चाहिए ताकि फ्रीजर में आप रखो जमने के लिए तो आइसक्रीम जल्दी से जम जाए। तो डब्बी के अंदर हम डाल देंगे जूस को। अगर आपके पास इस तरीके की डब्बी नहीं है, घर पे सांचा है तो सांचे का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो। मेरे पास भाई सांचा नहीं था इसलिए मैंने इस डब्बी का इस्तेमाल किया हुआ है। तो ये देखिए मैंने जो है सारे जूस को डब्बी में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हमें इसे कवर करना है। तो कवर करने के लिए मैंने लिया है सिल्वर पेपर। सभी लोगों के घर पे सिल्वर पेपर नहीं होगा, कोई बात नहीं। आप जो घर पे पॉलीथीन आती है ना, सब्जी की या फिर कपड़े की पॉलीथीन, उसे जो है छोटे-छोटे पीसेस में पहले कट करिए और कवर करने के लिए अच्छे से कवर करके ऊपर से रबड़ लगा सकते हैं या फिर धागे से बांध दीजिए। बीच में जो है थोड़ा सा कट करिएगा ताकि हम यहाँ पे डंडी सेट कर सकें। तो कट करने के बाद आप आइसक्रीम की डंडी ले लीजिए और इसे जो है बीचों बीच में रख देंगे। जब आप ऊपर से जो है कवर कर देते हैं और फिर आइसक्रीम की डंडी डालते हैं ना, तो डंडी इधर उधर भागती नहीं है, वो बीचों बीच में फंसी रहती है। या फिर आप चाहें तो इसे बिना ढके भी जमा सकते हैं, लेकिन डंडी इधर उधर भागेगी। तो सारा जो है अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे हमें फ्रीजर में रखना है जमने के लिए। तो आप इसे फ्रीजर में रखिएगा और आठ से दस घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। दस घंटे के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ कि आइसक्रीम कितनी बढ़िया जमी हुई है। तो सबसे पहले हम सिल्वर पेपर निकाल लेते हैं। डब्बी के जो किनारे किनारे में आप देखेंगे कि ये बर्फ़ दिखाई दे रहा है, हल्का हल्का बाहर जमा हुआ है। तो इसे हम हल्के हाथों से प्रेस कर सकते हैं या फिर आप किसी भी एक बर्तन में पानी ले लीजिए। पानी में जो है कुछ सेकंड के लिए आप डालेंगे तो हल्का सा जो है पिघलेगा और बहुत ही आराम से आइसक्रीम बर्तन को छोड़ के बाहर निकल आती है। देखिए बहुत ही प्यारी सी जो है कलर दिखाई दे रहा है, बहुत ही बढ़िया जो है आइसक्रीम जम के तैयार हो चुकी है। बिना किसी मिलावट के घर पे बनी हुई ये आइसक्रीम बड़े से लेकर छोटे तक सभी को बहुत पसंद आएगी। और सिंपल सा तरीका मैंने बताया हुआ है, आप इसे घर पे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। एक बार बनाएंगे ना सभी को बहुत पसंद आएगी और कभी भी बाहर की आइसक्रीम मार्केट वाली नहीं खाएंगे, अपने घर पे हमेशा बना के खाएंगे। वीडियो कैसा लगा मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। मिलती हूँ मैं आप लोगों से एक नई रेसिपी में। Bye guys.